Welcome friends, welcome to Semsols. तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे अपना एक हजार रुपए को दस हजार में कन्वर्ट कर सकते हैं अगले दस दिनों में। या आपके पास पाँच सौ रुपए है तो पाँच सौ रुपए को पाँच हजार में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, या आपके पास ज़्यादा आप इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं तो उतना आप इंक्रीज कर सकते हैं अगले दस दिनों में। और ये जो स्ट्रैटेजी है मैं आपको बताने वाला हूं, ये आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। ये स्ट्रैटेजी बहुत लोग यूज कर रहे हैं, बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं जो यूज कर रहे हैं और online earning कर रहे हैं। मैं आपको गारंटी तो नहीं दे सकता हूं, पर ये प्रूवन सिस्टम है जो काम कर रहा है और बहुत लोग कमा रहे हैं। इसमें करना क्या है, इसमें अभी जो ट्रेंडिंग चीज है, जो अभी ट्रेंड कर रहा है, उस ट्रेंड को हम लोग फायदा उठाने वाले हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आपको कोई सामान बेचना होगा। जी नहीं, आपको किसी तरह का कोई सामान खरीदना नहीं है और नहीं उसे बेचना है, नहीं आपको कोई वेबसाइट बनानी है, नहीं आपको कोई वीडियो क्रिएट करना है। आपको ये जो मैं सिस्टम बताने वाला हूं उसे पूरी तरह से फॉलो करना है। अगर आप इसे कंप्लीटली पूरी तरह से फॉलो करते हैं तो अगले दस दिनों में आप जो भी इन्वेस्ट करेंगे उसमें आप एक जीरो और लगा सकते हैं। तो चलिए मैं ये वीडियो स्टार्ट करता हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम पीयूष जैन है और मैं पिछले बारह साल से डिजिटल मार्केटिंग कर रहा हूं और मैंने आप लोगों के लिए एक पांच दिन का वर्कशॉप बनाया है। जी हां, मैंने डिजिटल मार्केटिंग पे फाइव डे फ्री वर्कशॉप है। जी हां, ये बिल्कुल Free Hai. आप जब इसमें रजिस्टर करेंगे आपको पांच दिन तक डेली एक वीडियो मिलने वाला है। जब आप ये पांच दिन पूरा कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको डिजिटल मार्केटिंग के बारे में बहुत कुछ पता चलेगा कि एक्चुअली डिजिटल मार्केटिंग काम कैसे करता है, डिजिटल मार्केटिंग में हम लोग online earning कैसे करते हैं, लाइफ लॉन्ग earning कैसे करते हैं, affiliate marketing क्या होता है, ड्रॉप शिपिंग क्या होता है, ये सारा कुछ आपको फ्री में मैं सिखाने वाला हूं। तो यहां डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पे लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करें, रजिस्टर करें, आपके पास मेल आ जाएगा, सारा डिटेल उसमें है। आप सारे क्लासेस को जरूर अटेंड करें। तो चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं चलता हूं अपने लैपटॉप पे। सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल ओपन करें और वहां पे सर्च करें Amazon best seller in India. ये अमेजन बेस्ट सेलर इंडिया है क्या? अमेजन आपको ही पता है, अमेजन इंडिया एक बहुत बड़ी ई कॉमर्स की प्लेटफॉर्म है जहां पे आज हम लोग जो भी ऑनलाइन सामान खरीदते हैं अमेजन से खरीदते हैं। ये एक ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है। अमेजन क्या करता है, हर कैटेगरी में जो अभी टॉप बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स है उसका लिस्ट देता है। यानी आप किसी भी लगेज कैटेगरी में चल जाएं या आप किसी हेल्थ के कैटेगरी में चल जाएं, बेबी कैटेगरी में चल जाएं, टॉयज कैटेगरी में, किसी भी कैटेगरी में जाएं, उस कैटेगरी में आपको टॉप हंड्रेड प्रोडक्ट्स वो बताता है कि कौन सा प्रोडक्ट अभी सबसे ज्यादा बिक रहा है। और यही चीज का हम लोग फायदा उठाने वाले हैं क्योंकि हमें पता चल रहा है कि कौन सा प्रोडक्ट अभी बिक रहा है। अगर अभी तक आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें क्योंकि मैं जो आपको शेयर करने वाला हूं ये आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। जल्दी से वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर भी जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो हम लोग क्या करते हैं, अमेजन सेलर ओपन करते हैं।
ये अमेजन सेलर का पेज है। अब आप यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में देख रहे हैं, यहाँ बहुत सारा प्रोडक्ट्स है। आपको जो भी कैटेगरी पसंद है आप वहाँ से कैटेगरी चूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं बेस्ट सेलर है, हॉट न्यू रिलीजेज है, मूवर्स एंड शेकर्स है। मूवर्स एंड शेकर्स मतलब ऐसा प्रोडक्ट जो कहीं नहीं था और अचानक से बहुत तेजी से सेल होने लगा, वो यहाँ पे है। इसके अलावा मोस्ट विश्ड फॉर, इस तरह का बहुत सारा प्रोडक्ट है। तो सपोज हम लोग एक पर्टिकुलर कैटेगरी में जाते हैं, तो हम लोग बेबी प्रोडक्ट कैटेगरी में जाते हैं। यहाँ बेबी प्रोडक्ट कैटेगरी में आप देख रहे हैं, यहाँ पे नंबर वन जो सेलर है quick unbox double bed sided है ये। इस तरह आप देख सकते हैं बहुत सारा प्रोडक्ट है यहाँ पे। आप स्क्रॉल करते जाएं, अनलिमिटेड प्रोडक्ट है। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्थ रैंक पे कौन सा प्रोडक्ट है, ये सारा चीज़ आप देख रहे हैं। अब यहाँ पे प्रोडक्ट सिलेक्शन करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ। ऐसा नहीं हो कि आप कोई भी प्रोडक्ट उठा लें, क्योंकि हमें क्या करना है, अल्टीमेटली इसे सेल करना है किसी और को। तो हम ऐसा प्रोडक्ट उठाएं जिसका हमें कमीशन जो है वो हमें 500 से ऊपर मिले। अब आप बोलेंगे मुझे कैसे पता चलेगा कि कमीशन कितना मिलने वाला है, तो चलिए उसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये है अमेजन का जो कमीशन प्लान है, ये है। अगर हम लोग किचन अप्लायंस यूज़ करते हैं तो हमें क्या मिलता है, नाइन परसेंट का कमीशन मिलता है। फर्नीचर्स में नाइन परसेंट है, बेबी प्रोडक्ट्स में सिक्स परसेंट है। तो इस तरह करके सारा डिफरेंट कैटेगरीज का आपको यहाँ पे कमीशन पता चल रहा है किसमें कितना मिल रहा है। हम लोग एवरेज मान के चलते हैं, अगर हम लोग टेन परसेंट लेके चलते हैं तो यानी कि अगर मुझे पाँच सौ रुपये चाहिए तो वो प्रोडक्ट का जो प्राइस होगा वो पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से ऊपर होगा। पाँच सौ की जगह साढ़े तीन सौ, चार सौ भी चलेगा, यानी साढ़े तीन हज़ार से ऊपर का जो भी प्रोडक्ट हो हम लोग उसे प्रमोट कर सकते हैं। और वो जो कैटेगरी है वो किचन, फर्नीचर, ग्रोसरी या ये सब कैटेगरीज में आना चाहिए। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि हम लोग अल्टीमेटली करने क्या वाले हैं, हम लोग एड्स रन करेंगे इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए। तो अगर हम लोग ऐसे प्रोडक्ट चूज कर लेते हैं जिसका कमीशन, जिसका एक्चुअल प्राइस जो है दो सौ या ढाई सौ है, यानी इसका कमीशन में बीस या पच्चीस रुपये मिलेगा, तो वो हमें फ़ायदा नहीं देने वाला है। हमें वही प्रोडक्ट चूज करना है जिसका कमीशन 500, साढ़े चार सौ, पाँच सौ के अराउंड हो। मैं फिर से बता रहा हूँ, स्किप ना करें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारा जो प्रोडक्ट प्राइस होगा वो साढ़े तीन चार हज़ार से ऊपर होना चाहिए। तो वापस हम लोग आते हैं हमारे इस कैटेगरी पे, और मैं यहाँ पे जनरली मैं क्या यूज़ करता हूँ, मैं यहाँ मूवर्स एंड शेकर्स में जाता हूँ, क्योंकि ये मूवर्स एंड शेकर्स क्या अचानक से प्रोडक्ट का सेल्स इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ है, यानी लोग उसे खरीद रहे हैं, लोग इंटरेस्ट शो कर रहे हैं। अगर इसमें सबसे पहला प्रोडक्ट हम लोग देखते हैं तो सबसे पहला कौन सा है, सफारी थोरियम है, यानी ये सफारी का बॉक्स है, ये ग्यारह हज़ार का है, हमारा जो टारगेट है उसके ऊपर है, इसमें कमीशन भी हमें अच्छा मिलेगा। तो अब हम लोग क्या करते हैं, मैं ट्राई हम तो हमने क्या किया, ये प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लिया। आप चाहें तो और कोई भी कैटेगरी में जा सकते हैं, सपोज आप हेल्थ एंड पर्सनल केयर में भी जा सकते हैं, यहाँ पे भी आपको बहुत सारा प्रोडक्ट मिलेगा, उसमें भी हाई प्राइस प्रोडक्ट भी आपको मिल सकता है इसमें, क्योंकि ये एक कैटेगरी है, इसके अंदर भी बहुत सारे सब कैटेगरीज भी होता है। तो आप अंदर देखेंगे यहाँ पे तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। ये टोटली आप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन सा प्रोडक्ट अच्छा लग रहा है। आप इसमें स्क्रॉल करते जाएं, यहाँ पे जब स्क्रॉल करेंगे तो उसके बाद नेक्स्ट पेज अभी आएगा, आप वहाँ नेक्स्ट पेज पे भी देख सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट है और यहाँ कौन सा आप चूज़ कर सकते हैं।
तो ये बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। अब यहाँ पे साइड में भी आप कैटेगरीज देख रहे हैं, बहुत सारा कैटेगरीज है। पेट सप्लाईज है, शूज़ है, सॉफ्टवेयर है, टॉयज़ है, होम इंप्रूवमेंट है, गिफ्ट कार्ड है, ग्रॉसरी है। जो आपको चूज़ करना है कर सकते हैं। हम लोगों ने क्या चूज़ किया है, हम लोगों ने चूज़ किया है अभी इस वीडियो के लिए सफारी थोरियम। ये एक सूटकेस है जिसका प्राइस अराउंड सात हज़ार के ऊपर का है। हम लोग ये चूज कर रहे हैं। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है? नेक्स्ट स्टेप है कि हमें इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का एफिलिएट लिंक चाहिए। यहाँ पे तो आपको इस प्रोडक्ट का लिंक मिल गया। बहुत लोग गलती क्या करते हैं, इसी लिंक को यूज करके हड़बड़ी में ऐड रन ऐड रन करना स्टार्ट कर देते हैं। ये ऐसा ना करें। हम लोग क्या करते हैं, इस लिंक को कॉपी करते हैं और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो amazon affiliate अकाउंट है हम लोग उसमें लॉगिन करते हैं। amazon affiliate आप बेस्ट है, आप गूगल पे amazon affiliate सर्च करें, उसमें अकाउंट क्रिएट कर लें। जब आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह का कुछ डैशबोर्ड दिखेगा। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, लिंक टू एनी पेज पे क्लिक करते हैं और यहाँ लिंक टू एनी पेज फिर से क्लिक करेंगे और ये जो लिंक हमने कॉपी किया है वो हम लोग यहाँ पेस्ट करते हैं और यहाँ पे सपोज हम लोग लिख देते हैं सूटकेस और यहाँ पे गेट एच टी एम एल। ये जो कोड मिला इसी में हमारा लिंक है। हम इसे क्या करेंगे, हम लोग इसे नोटपैड में सेव कर लेंगे और ये मैंने यहाँ सेव कर लिया। यहाँ पे हमारा जो एफिलिएट लिंक निकालने का काम था वो खत्म हो गया। अब हमें क्या करना है, इस प्रोडक्ट के लिए एड रन करना है। तो आप बोलेंगे कि अरे ये तो अमेजन पे प्रोडक्ट है, तो इसके एड रन करने से क्या फायदा। ये कॉन्सेप्ट को समझें। जब आप अमेजन पे, बहुत लोग बहुत लोग ऐसे हैं जब अमेजन पे आते हैं, उन्होंने कोई प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद वो क्या करते हैं, वो गूगल पे जाते हैं और उस प्रोडक्ट का रिव्यूज या डिस्काउंट कूपन्स ये सब सर्च करते हैं। तो हमें वही टारगेट करना है, हमें उन लोगों को टारगेट करना है, उस स्मार्ट यूजर को टारगेट करना है जो इस प्रोडक्ट के बारे में जानता है और वो गूगल पे जाके इस प्रोडक्ट के बारे में और इंफॉर्मेशन लेना चाह रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसे लोग, ये जो मेरा प्रोडक्ट है इसके रिलेटेड और कितने सारे कीवर्ड्स हैं जो लोग सर्च करते होंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, हमें गूगल का कीवर्ड प्लानर है वहां हम लोग जाते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं गूगल एड्स का कीवर्ड प्लानर है, हम लोग साइन इन करते हैं यहाँ पे। अगर आपका गूगल एड्स पे अकाउंट नहीं है तो आप वहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर लें, क्योंकि यहीं से आप अपना गूगल एड्स रन करने वाले हैं। और अगर आपको गूगल एड्स के बारे में कुछ आइडिया नहीं है कि कैसे हो रहा है नहीं हो रहा है, तो आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको पूरी तरीके से कैसे कीवर्ड फाइंड आउट करना है, कैसे एड्स रन करना है, ये सब कुछ बताया हुआ है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं डिस्कवर न्यू कीवर्ड। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ये जो हमारा कीवर्ड है सफारी थोरियम, हम लोग इसे ही कॉपी करते हैं। ये मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया। अब हम लोग गेट रिजल्ट करते हैं।
अब आप देख रहे हैं यहाँ से अचानक से ये सर्च यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, माइनस सेवनटीन परसेंट से यहाँ nine fifty one mobile search है, यानी कि ये सही में लोग जो हमने सोचा कि गूगल पे लोग आके सर्च कर रहे हैं कि नहीं, ये अमेजन में भी अगर सेल हो रहा है, यानी ये एक चीज़ प्रूव्ड हो गया यहाँ पे कि लोग इसे गूगल पे भी आके सर्च कर रहे हैं। अब आपको देख रहे हैं आप यहाँ बहुत सारे कीवर्ड, सफारी थोरियम शार्प, एंटी स्क्रैच, ये सारे कीवर्ड्स को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और इसे कॉपी कर लेंगे और हम लोग अपने नोटपैड में इसे पेस्ट कर लेंगे। तो ये आपको मिल गया कीवर्ड्स। इसके अलावा भी बहुत सारे कीवर्ड्स होंगे। तो चलिए मैं एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे जब आप ये कीवर्ड्स देख रहे हैं तो इसका बिडिंग देखिए कितना है, एक रुपये बीस पैसा, नब्बे पैसा, नब्बे पैसा, एक रुपये अस्सी पैसा। तो ये सब जो बिडिंग है ये बहुत कम बिडिंग है। और मैंने अपने कोर्स में बहुत सारे कीवर्ड फाइंड करने का टेक्निक भी बताया है, जहां पे आपको ऐसे ऐसे कीवर्ड्स मिलेंगे जिसका बिडिंग अमाउंट 20 पैसा या 25 पैसा होगा। तो आप सोच सकते हैं अगर 25 पैसा अगर बिडिंग अमाउंट है, आप डेली बजट 100 रुपये रखते हैं, यानी कि आप करीबन कितना 400 क्लिक आप भेज रहे हैं इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे, और ये प्रोडक्ट अभी बहुत तेजी से बिक रहा है, यानी कि 400 क्लिक में अगर आपका दो सेल भी आ जाता है तब आपने लगाया कितना 100 रुपये और आपको मिला कितना, अराउंड आप 1200 से 1500 रुपये आराम से कमा सकते हैं, उससे ज़्यादा ही कमा लेंगे। इस स्ट्रैटेजी के बारे में बात कर रहा हूं मैं। तो आपको यहाँ कीवर्ड पता चल गया, आपको करना क्या है, सिर्फ अब गूगल एड रन करना है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को गूगल एड रन करना आता होगा। गूगल एड रन करने के लिए हमारे पास जो भी सामान में रिक्वायरमेंट है वो हमें यहाँ मिल गया है। यहाँ पे हमें कीवर्ड्स मिल गए हैं और ये हमारा जो लिंक है वो यहाँ से यहाँ तक ये हमारा लिंक हुआ, ये लिंक यूज़ करेंगे। इसके अलावा जो हम अपना एड्स का टाइटल देंगे उसमें हम लोग सामान जैसे सफारी थोरियम डिस्काउंट कूपन या सफारी थोरियम रिव्यूज़, ऑनेस्ट रिव्यूज़, इस टाइप का कुछ हम लोग लिखेंगे और जब यूज़र क्लिक करेगा तो डायरेक्टली हम लोग क्या करेंगे, उसे अमेजन के साइट पे लेके जाएंगे। तो ये पूरा प्रोसेस है। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको बताऊं कि ये ऐड कैसे रन करना है, ऐड कैंपेन कैसे बनाया बनाना है, यहाँ पे कमेंट में आप जाके लिखें कि आप चाहते हैं कि मैं एडवर्ड्स के लिए एक नया वीडियो बनाऊं तो मैं इसके लिए बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा नहीं तो। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये पूरा जो कॉन्सेप्ट है जो अभी ट्रेंडिंग है उसे कैसे मोनेटाइज करना है ये आपको क्लियर समझ में आया होगा। इस चीज़ को इंप्लीमेंट करें और जल्दी से जल्दी इसका फ़ायदा उठाएं। अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मैं मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.